हेलो गाइस, आज बनाएँगे बहुत ही ज़बरदस्त पनीर की recipe, जिसके लिए यहाँ पे मैंने चार टमाटर लिया है, तीन हरी मिर्च और साथ में अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा। आप चाहें तो इसके साथ प्याज लहसुन भी ऐड कर सकते हैं, ये बिना प्याज और लहसुन का है। टमाटर और अदरक मिर्ची को मैंने ग्राइंड कर लिया। 400 ग्राम पनीर लिया है जिसे मैंने काट लिया है। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसे काट लें। और यहाँ पे आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच मैंने इसमें डाला है देगी मिर्च का पाउडर, मिक्स कर दिया है। दही लिया था एक कप, अब इसे पनीर में डाल दिया है और इसे मिक्स करके रख दिया है, यानी मैरिनेट किया है इसे 10-15 मिनट के लिए। बस मैं इसे रखने वाली हूँ जब तक कि मैं उधर तेल गरम होता रहेगा साथ साथ, तब तक बस इतना ही टाइम आपको लगाना है मैरिनेशन में। यहाँ पे चार पाँच टेबल स्पून तेल लिया है, इसमें दो इलायची, दो लौंग, एक छोटा चम्मच जीरा डाला है, ग्राइंडेड टोमेटो प्यूरी डाल दी है इसमें और मीडियम फ्लेम पर इसे भूनेंगे ऑयल सेपरेट होने तक, लेकिन साथ ही साथ स्टार्टिंग में ही मसाले डाल देंगे। इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच देगी मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर ऐड किया, थोड़ा सा चाट मसाला, साथ में नमक स्वाद के अनुसार, रोस्टेड कसूरी मेथी, और बस इसे भूनेंगे। और अब डाल दिया मैंने इसमें पनीर, मैरिनेटेड पनीर, साथ में थोड़ा सा पानी ऐड किया है और बस मीडियम फ्लेम पर इसे भूनेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ये आपकी चॉइस है, आप इसमें चाहें तो पानी ऐड करें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और बस इसे गाढ़ा होने तक थोड़ी देर और पकाएंगे। अब ये जो है बनकर रेडी हो गया है और फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। सो इस पनीर को मैंने सर्व किया है पूरी के साथ। ऊपर से पनीर क्यूब्स को मैंने ऊपर से ग्रेट करके डाला है, जिसकी वजह से ये दिखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। recipe ट्राई कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।